चले आइए सिवान शहर स्थित डीएवी कॉलेज मोड़ के निकट महाकाल कंप्यूटर्स में नामांकन प्रक्रिया जारी है। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें सात शून्य शून्य उनचास।
नमस्कार, मैं सचिन और आप देख रहे हैं Bihar News Express. सिवान में तीन नवंबर को चुनाव होने वाले हैं। इसको लेकर नेताओं के दौरे जो वो तेज हो चुके हैं। सबसे दिलचस्प मुकाबला महाराजगंज विधानसभा का है, जहां पर जदयू और भाजपा यानी कि गठबंधन के उम्मीदवार हैं हेमनारायण शाह, जो वर्तमान विधायक हैं। कांग्रेस की बात करें, राजद और कांग्रेस के जो उम्मीदवार हैं वो मांझी के विधायक विजय शंकर दुबे हैं, यानी कि दो दो विधायक वर्तमान विधायक उम्मीदवार हैं। और तीसरे जो सबसे खास उम्मीदवार हैं, चहेते लोगों के चहेते हैं, वो है लोजपा से पूर्व विधायक, लोजपा से वो उम्मीदवार हैं पूर्व विधायक डॉक्टर देवरंजन जी हैं। हम उनसे बात करेंगे जो चुनावी दौरा तेज कर चुके हैं, लगातार लोगों के बीच जनसंपर्क कर रहे हैं। सबसे पहले सर, आपका Bihar News Express में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आपके सामने दो दो विधायक हैं, किस तरह की टक्कर रहेगी? आप भी पूर्व विधायक हैं और सिवान के आठों विधानसभा में ऐसा पहला विधानसभा है जहां दो वर्तमान विधायक और एक पूर्व विधायक के बीच लड़ाई देखने को मिल रही है।
चुनाव की तो लड़ाई दिलचस्प, हर चुनाव की लड़ाई दिलचस्प होती है, लेकिन अंतिम फैसला तो जनता को करना है। चाहे कोई वर्तमान विधायक हो तो वर्तमान विधायक की तो बात छोड़ दीजिए, वर्तमान मुख्यमंत्री लोग चुनाव हार जाते हैं, वर्तमान प्रधानमंत्री लोग चुनाव हार जाते हैं, इसलिए मुझे इसकी कोई चिंता नहीं है।
तो जदयू से हेमनारायण शाह है और कांग्रेस से विजय शंकर दुबे हैं, दो दो विधायक आपके सामने हैं, किस तरह की चुनौतियां रहेंगी?
ऐसा है, इसमें जनता, महाराजगंज की जनता के सामने तीन मुख्य विकल्प हैं। एक जो वर्तमान विधायक हैं हेमनारायण शाह जी, और एक जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं श्री विजय शंकर दुबे जी, और एक मैं हूँ। तो जनता इन तीनों व्यक्तियों का मूल्यांकन करेगी। पिछले पाँच वर्षों से हेम नारायण शाह जी के कार्य से बिल्कुल असंतुष्ट है लोग, बिल्कुल उनसे नाखुश हैं लोग, और उन्होंने केवल भ्रष्टाचार किया है, केवल अपने घर के लोगों को ठेकेदारी दिलाई है, इस तरह के ही काम में वो उनका समय बीता है। एक अन्य उम्मीदवार जो हैं माननीय विजय शंकर दुबे जी, उनके बारे में मैं केवल इतना ही बता सकता हूं कि वो महाराजगंज विधानसभा क्षेत्र के लिए एक अतिथि हैं। अतिथि का तो हम लोग इज्जत करते ही हैं, अतिथि का सम्मान करना हमारी परंपरा है, लेकिन वो अतिथि हैं, अभी आए हैं, फिर दस बारह दिन के बाद चले जाएंगे, लेकिन जब तक हैं तब तक उनका स्वागत हम लोग करेंगे। और मैं लोगों से निरंतर जुड़ा रहा हूँ, लोगों के निरंतर मुद्दे को उठाता रहता हूँ, जनसेवा में लगा रहता हूँ, और महाराजगंज की जनता के साथ आजीवन मैं जुड़ा रहूँगा।
इसलिए लोगों का अपार जन समर्थन मुझे मिल रहा है।
बात करें आप भाजपा के कद्दावर ने, नेता रह चुके हैं, आरएसएस में भी आप रहे हैं, संघ के भी अच्छे कार्यकर्ता थे, उसके बाद अचानक से अपने पार्टी बदल कर लोजपा का दामन थाम लिया।
मैंने समझ लीजिए ऐसा कि एक बहुत बड़ा घर है, उस घर में एक कमरा छोड़कर मैं दूसरे कमरे में चला गया हूँ, एक रूम छोड़कर मैं दूसरे रूम में चला गया हूँ। और उसका भी कारण यह है कि नीतीश कुमार जी ने जनता की भावना की इज्जत नहीं की। नीतीश कुमार जी ने अहंकार में आकर एक ऐसे व्यक्ति को टिकट दिया जनता जिसके खिलाफ है। ऐसी परिस्थिति में महाराजगंज की जनता के इच्छा के अनुसार और महाराजगंज में भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं ने मुझ पर दबाव डाला, जदयू के सभी कार्यकर्ताओं ने मुझे दबाव डाला कि आप चुनाव लड़िए और लोक जनशक्ति पार्टी से आप आइए। तो कार्यकर्ताओं और, और जनता के मांग के अनुसार मैं लोक जनशक्ति पार्टी से उम्मीदवार बनकर आया।
तो आपकी शिकायत वर्तमान विधायक हेमनारायण शाह से है या फिर नीतीश कुमार से?
दोनों से है। हेम नारायण जी हों या नीतीश कुमार जी हों, ये दोनों एक ही धारा के प्रतिनिधि हैं और इन दोनों से ही मुझे शिकायत है और मेरी शिकायत का तो कोई महत्व नहीं है, लेकिन जनता को इन दोनों से ही शिकायत है।
लेकिन आप भाजपा के साथ रहने की बात करते हैं, लेकिन भाजपा के जो कद्दावर नेता हैं, जो गृह मंत्री हैं अभी अमित शाह, उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के ही चेहरे पे वो चुनाव लड़ेंगे और नीतीश कुमार को ही प्राथमिकता देते हैं। यहाँ तक कि सुशील मोदी ने ये भी कहा, कह दिया था कि कोई भी लोजपा लोजपा को ही टारगेट करके उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ़ोटो का यूज़ नहीं कर सकते हैं और वो जो है उनके साथ नहीं है, लोजपा के साथ नहीं है।
देखिए, बिहार में नीतीश जी की सरकार है, पुलिस और प्रशासन नीतीश जी का है, तो ऐसी स्थिति में वो हम लोगों पर दबाव डालकर झंडा लगाने से भले ही रोक दें, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के सिद्धांतों के प्रति हमारे मन में आदर है, नरेंद्र मोदी जी के प्रति हमारे मन में आदर है। हम अपने मन में नरेंद्र मोदी जी की विचारों को लेकर चलते हैं और उसको प्रशासन कैसे रोक सकता है, उसको प्रशासन कैसे निकाल सकता है। झंडा लगाने पर प्रतिबंध आप कुछ दिन के लिए लगा सकते हैं, चुनाव के 10-12 दिनों के लिए, फिर आप तो कुछ नहीं कर पाएंगे। रही बात कि नीतीश कुमार जी अगले मुख्यमंत्री होंगे, ऐसा कुछ लोगों का कहना है, लेकिन लोगों के कहने से वो मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। मैं कैमरे के रिकॉर्ड पर कहना चाहता हूं कि जदयू को पूरे बिहार में 20 से 22 सीट ही आएगी और 20 से 22 सीट आने पर वो क्या बनेंगे और क्या नहीं बनेंगे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप समझ सकते हैं।
जदयू के जीरादेई के विधायक हैं वर्तमान रमेश सिंह कुशवाहा, जिनका टिकट काट दिया गया है। उन्होंने Bihar News Express को कल एक इंटरव्यू दिया था। उस दौरान उन्होंने कहा था, जो व्यक्ति शराबी हो, नटवर लाल हो, जो व्यक्ति कमीशन का पैसा खाता हो, उसको ही टिकट मिलता है। इससे आप कितना ताल्लुक़ रखते हैं?
मैं किसी अन्य विधानसभा क्षेत्र के संबंध में टीका टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि जदयू ने जन भावना के अनुसार टिकट नहीं दिया है। जदयू ने जनता की इच्छा का अपमान किया है, जनता की इच्छा के विपरीत जाकर टिकट दिया है और इसीलिए जनता नीतीश कुमार से खफा है।
एक अहम सवाल है कि नीतीश कुमार शराबबंदी की बातें करते हैं, लेकिन उन्हीं के विधायक जो जीरादेई के हैं, जिनका टिकट काटा गया है, रमेश सिंह कुशवाहा ने बिहार न्यूज़ से ही बातचीत में कहा था कि आप आर्मी भी लगा दो, लेकिन शराबबंदी नहीं रुक रही है, शराब की बिक्री है। आप इससे कितना इत्तेफाक रखते हैं? क्या शराबबंदी सफल है?
नहीं, शराबबंदी सफल नहीं है। आ, ये तो सरकार का आंकड़ा ही बता रहा है। रोज़ छापे पड़ रहे हैं, रोज़ यहाँ पकड़ा रहा है, वहाँ पकड़ा रहा है, कई जगह इसके लिए हिंसक संघर्ष हो जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आ, सरकार की लापरवाही के कारण, भ्रष्टाचार के कारण आ, इस नियम का ठीक से पालन नहीं हो रहा है और शराब जो चाहे जहाँ चाहे उसे मिल जा रही है।
चलिए, लोजपा से आ रहे हैं, प्रमुख मुद्दा क्या रहेगा आपका?
मेरा प्रमुख मुद्दा रहेगा महाराजगंज का विकास, महाराजगंज में किसानों की समस्या को उठाना, युवकों की समस्या को उठाना, गरीब लोगों तक सरकारी योजना का लाभ पहुंचाना, महाराजगंज की सड़कों की हालत सुधारना, बिजली की स्थिति सुधारना, ये सब मेरे प्रमुख मुद्दे रहेंगे।
आप जब विधायक के विधायक थे, उनके बाद आपके बाद ये सीट जदयू खाते में गई, जहां हेमनारायण साहब विधायक बने, तो क्या लगता है कि उस दौरान विकास हुआ या नहीं पाँच सालों में?
नहीं हुआ है, विकास नहीं हुआ है और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, क्षेत्र के लोग कह रहे हैं कि विगत पाँच वर्षों में महाराजगंज विधानसभा में विकास नहीं हुआ है।
चलिए, अगर आप विधायक बनते हैं, जनता आप पे विश्वास करती है, तो पहली प्राथमिकता डॉक्टर देवरंजन की महाराजगंज के लिए क्या होगी?
मेरी सबसे पहली प्राथमिकता होगी कि गरीब लोगों को सरकारी योजना का लाभ दिलाने में जो भ्रष्टाचार होता है उसके विरुद्ध लड़ना, और दूसरी प्राथमिकता होगी युवाओं के शिक्षा, युवाओं के रोज़गार के लिए सरकार के सामने आवाज़ उठाना, और तीसरी प्रमुख बात होगी किसानों को सरकारी योजना का लाभ दिलाना। चौथी प्रमुख बात होगी कि जो जैसे समाज का एक बहुत बड़ा तबका शिक्षक हैं, नियोजित शिक्षक हैं, आंगनबाड़ी वाले लोग हैं, इन सब लोगों को जीविका वाली दीदियाँ हैं, इन सब लोगों को सरकार के तरफ से कोई मदद नहीं मिलती है और इन लोगों को घोर तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। मैं इन समस्याओं को विधानसभा में उठाऊँगा।
लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं, किस तरह लोगों का जन समर्थन आपको मिल रहा है?
बहुत अच्छा जन समर्थन मिल रहा है, लोगों का अपार स्नेह, समर्थन और आशीर्वाद मिल रहा है।
महाराजगंज विधानसभा की जनता से क्या अपील करेंगे?
<clears throat> मैं अपील करूँगा कि बिहार में सरकार बदलने का समय आ गया है। नीतीश जी पंद्रह साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब उन्हें बदलने का वक्त आ चुका है। बिहार के विकास के लिए भी और सिवान के विकास के लिए भी मुख्यमंत्री को बदलने की आवश्यकता है। खासकर लोगों ने ध्यान दिया है कि कल ही मुख्यमंत्री जी ने अपने भाषणों में कई जगह कहा है कि बिहार में उद्योग धंधा नहीं लग सकता है क्योंकि यहाँ कोई समुद्र नहीं है और विशेष दर्जा नहीं है। तो समुद्र नहीं है, क्या पंजाब में समुद्र है? क्या मध्य प्रदेश में समुद्र है? क्या उत्तर प्रदेश में समुद्र है? क्या कर्नाटक में समुद्र है? इन सब जगहों पर समुद्र तो नहीं है। उनकी इच्छा शक्ति नहीं है अब इस बिहार को आगे ले जाने की। जितना उन्होंने काम किया वो किया और लोगों ने भी उन्हें पंद्रह साल मुख्यमंत्री बना दिया। अब बिहार को बदलने का वक्त है, इसलिए बदलो बिहार, बदलो महाराजगंज और अगली सरकार एक नई सरकार बने, नए व्यक्ति के नेतृत्व में सरकार।
किसकी सरकार देखना चाहते हैं?
यह तो चुनाव का जब अंतिम रिजल्ट आएगा उस समय पता चलेगा, लेकिन लोक जनशक्ति पार्टी नीतीश कुमार जी को हटाने के लिए कृत संकल्प है और हम भारतीय जनता पार्टी के विचारों के साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी को आवश्यकता पड़ने पर हम मदद करेंगे।
पंद्रह साल के सुशासन को सरकार को किस नज़रिए से देखते हैं?
ठीक है, वो अपने मुंह से कुछ भी कह लें, सुशासन कह लें, कुछ ले, कुछ लोग कुछ लोग उन्हें दुशासन कह रहे हैं।
नहीं, पंद्रह साल जो पुराना था राजद को उसको जंगल राज और इसको मंगल राज कहते हैं।
ये थोड़ी हास्यास्पद बात है। जब भी वर्तमान सरकार से, वर्तमान सरकार के मुख्यमंत्री से कुछ पूछा जाता है कि भाई बिहार में कोई फैक्ट्री क्यों नहीं लगा, तो वो आज से 20 साल पहले चले जाते हैं कि 20 साल पहले लालू यादव ने ये नहीं किया था, वो नहीं किया। भाई ये बात कितने दिन तक आप बोलते रहेंगे कि लालू यादव ने ये नहीं किया, वो नहीं किया, फलाना नहीं किया, चिलाना नहीं किया। आपने जो 15 साल में जो किया है उसको तो बताइए। क्या आप इस 15 साल में एक भी फैक्ट्री लगा सके हैं? क्या बिहार के युवकों को यहाँ रोजगार मिल सका है? क्या बिहार की सारी व्यवस्था ठीक हुई है? तो आप केवल एक ही विद्या रटते रहेंगे तो अब जनता के सामने इस तरह का झूठ बोलना बंद कीजिए। जो आप कर रहे हैं या उसके आधार पर अब लो, लोग आपके बारे में निर्णय करेंगे।
तो ये महाराजगंज से लोजपा के प्रत्याशी डॉक्टर देवरंजन जी थे, जो बहुत ही शानदार तरीके से हमारे सवालों का जवाब दिया। यहाँ पर जदयू के हेमनारायण शाह और कांग्रेस के विजय शंकर दुबे को जोरदार टक्कर दे रहे हैं, लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं और लोगों को अपने पक्ष में वोट करने की अपील कर रहे हैं। अब देखना है कि आने वाले चुनाव में जनता इन पर कितना विश्वास करती है। सहयोगी अभिमन्यु के साथ सचिन कुमार, Bihar News Express, सिवान।